Hello everyone and welcome to PW OnlyIAS. दोस्तों 100 दिन बचे हैं हमारे प्रीलिम्स में और इसी को लेके ना बहुत सारे कन्फ्यूजन्स हैं दिमाग में, बहुत लोगों के हैं। लेकिन अगर मैं आपको समराइज करके बताऊँ ना तो चार प्रॉब्लम है मुश्किल से। इन्हीं चार प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आज के इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। एक प्रैक्टिकल शेड्यूल समझते हैं, समझते हैं कि जो ये अगला 100 दिन है ना उसको कैसे बेस्ट यूटिलाइज किया जाए जिससे कि हमारी प्रोडक्टिविटी अपने मैक्सिमम पर हो और इससे बेस्ट रिजल्ट हम कैसे लेके आ सकते हैं। हम लोग डेली बेसिस का भी शेड्यूल एक बार देखने की कोशिश करेंगे, हम लोग को डेली कैसे अपने टाइम सेगमेंट को डिफाइन करना है उसके ऊपर भी बात करेंगे। और वीडियो के बिल्कुल लास्ट में ना हम लोग डिस्कस करेंगे एक बिल्कुल रामबाण इलाज, एक रामबाण प्रोग्राम टाइप का है, RPP 2.0 prelims test series है, 100 डेज में कैसे हम उसको कट शॉर्ट करके कर सकते हैं उसके बारे में भी इस वीडियो के बिल्कुल लास्ट में डिस्कस करेंगे। आपने ये भी तो सुना होगा ना कि साल दर साल ऐसे बहुत सारे टॉपर्स होते हैं जो 3 साल, 4 साल, 5 साल, 6 साल लगातार प्रीलिम्स निकाल रहे हैं, निकाल रहे हैं, निकाल रहे हैं। क्यों निकाल पाते हैं? क्योंकि उनका माइंड ना बहुत क्लियर है। उसी, उसी कन्फ्यूजन के हिसाब से हम बात करते हैं। ऐसे ही कुछ और बात करते हैं। पहले जो मैं चार मुद्दों की बात कर रहा था ना, एक बार वो मैं आपको समझाता हूँ। टोटल कन्फ्यूजन का यही चार कंपोनेंट है। सबसे पहला कन्फ्यूजन है कि भैया अपने पास प्लानिंग नहीं है। प्लानिंग है भी तो कभी-कभी हम इतने ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड रहते हैं इधर उधर की चीज़ों के। डिस्ट्रैक्शन दोनों हो सकता है, ऐसा नहीं है कि कोई किसी से बातचीत करने में ही डिस्ट्रैक्शन हो। डिस्ट्रैक्शन हमेशा सब्जेक्ट के कन्फ्यूजन से भी हो सकता है कि पॉलिटी उठाया है तो लगता है अरे एम लक्ष्मीकांत की जगह स्पेक्ट्रम उठा के पढ़ लेते तो मज़ा ही आ जाता, स्पेक्ट्रम उठाया तो लगे अरे पॉलिटी पढ़ लेते तो मज़ा ही आ जाता, वहाँ से तो इतने सारे क्वेश्चंस बनते हैं। ये जो कन्फ्यूजन है ना, ये डिस्ट्रैक्शन जो है आपका, ये कन्फ्यूजन का मेन रीज़न बन जाता है आपका। इसी तरीके से जब प्लानिंग पर हम लोग डिस्ट्रैक्टेड रहते हैं तो इस डिस्ट्रैक्शन से जिस कंसिस्टेंसी को हम लोग मेंटेन करना चाहते हैं वो हो नहीं पाती है। मतलब कि हमारी परफॉर्मेंस जो है ना वो दिन पर दिन कमज़ोर होती जाती है और उससे हम लोग और ज़्यादा डिमोटिवेट होते हैं और ज़्यादा प्रॉब्लम में फंसते जाते हैं। और इन सब प्रॉब्लम के चलते हम लोग ना कभी भी अपने आप को कोई भी फीडबैक नहीं देते हैं। बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। फीडबैक देना बहुत तरीके से हो सकता है। आपके दोस्त यार कोई पीयर ग्रुप में अगर आपके साथ पढ़ाई करते हैं तो उन्होंने कुछ बोल दिया कि भाई तुम्हारा ये वाला सब्जेक्ट वीक है, ये टॉपिक वीक है। लेकिन अगर कोई नहीं है तो क्या हम रेगुलर बेसिस पर कोई टेस्ट की प्रैक्टिस कर रहे हैं जो कि हमें बता सके कि इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम की ये समस्या का ये समाधान है? ऐसा भी नहीं करते। तो इन सब चीज़ों को सबसे पहले ना हम स्मार्टली देखते हैं कि हम क्या गलत डायरेक्शन में एफर्ट लगा रहे थे क्या। यहाँ पर आपने 2023 के सारे ये फंडा देखे ना, किससे क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आया है। आपने देखा यहाँ पर इकोनॉमी में क्वेश्चन सबसे ज़्यादा है, है कि नहीं। उसके बाद आप बोल सकते हैं इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी पर सबसे ज़्यादा है, फिर एएमसी या फिर पॉलिटी वगैरह बोल सकते हैं, लेकिन ये ट्रेंड हर बार फ्लक्चुएट करता रहता है। तो क्या हमने इतना दिमाग लगाया है कि अगर हम लोग यहाँ पर पॉलिटी की बात करते हैं, है ना, एक ट्रेंड एनालिसिस करके हमने देखा कि भाई हर साल पॉलिटी में कितने क्वेश्चन आते हैं, तो हमें समझ में आया कि अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह से सत्रह क्वेश्चन तो रहते ही हैं। अब ये पंद्रह से सत्रह क्वेश्चन आते कहाँ से हैं, क्या हमने कभी देखा? अगर हमने ये नहीं देखा कि भाई फंडामेंटल राइट से यूजुअली सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, डीपीएसपी से यूजुअली सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं पार्लियामेंट से, यहाँ पर आप देख सकते हो। और साथ ही में लोकल गवर्नमेंट, पंचायती राज, इन सबसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। अगर हमने ये एनालिसिस करके ये चार चैप्टर नहीं निकाल के अलग से पढ़ा किया या फिर इन पे कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट दिए तो हमारा पूरा का पूरा एफर्ट बर्बाद है ना। इसीलिए मैं आपको सबसे पहले स्लाइड में बोल रहा था, are we using sufficient mind? अगर सफिशिएंट माइंड यूज़ कर रहे हैं तो ये चीज़ पहले ही पता चल जानी चाहिए और इन पे कुछ एक्स्ट्रा टाइम हमें देना चाहिए, तभी तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं ना कि हमारा रिजल्ट बाकियों से डिफरेंट आएगा। This is not just with the case of polity, आप ऐसे कोई भी सब्जेक्ट उठा के देख सकते हो। इकोनॉमी देख लो, क्या इकोनॉमी में हमने देखा कि एक्सटर्नल सेक्टर ऑफ इंडिया से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं या फिर बैंकिंग सेक्टर से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं? अगर ये दोनों सेक्टर हमने नहीं पढ़ा या फिर इन पर स्पेशल फोकस नहीं दिया है तो फिर हमारा एफर्ट वेस्ट जा रहा है। इकोनॉमी पर भी आप देख सकते हो कि हर साल लगभग लगभग बारह से पंद्रह क्वेश्चंस बनते हैं। इस 2023 में एक्सेप्शनल था जिसमें कि 20 क्वेश्चन आ गए इकोनॉमी से। सिमिलरली यहाँ इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी का देखिए, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में 2023 में अगेन 19 क्वेश्चन ही हैं, है ना। अब आप देखो कि यहाँ पर भी अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह से सत्रह या फिर उन्नीस क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो क्या इसमें हमने इंपॉर्टेंट चैप्टर्स निकाले? पॉल्यूशन पढ़ लिया क्या अपना, या फिर सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर इन्वायरमेंटल लॉज, ये वही लॉज की बात हो रही है जो 1992 रियो अर्थ समिट में देखते थे ना, तीन लॉज निकले थे, U N F triple C, एक हम लोगों ने सी बी डी के बारे में पढ़ा होगा और एक यू एन सी सी डी के बारे में पढ़ा होगा, कॉम्बैट डिजर्टिफिकेशन वाला। तो क्या इन तीनों पर हम लोगों ने कमांड कर लिया, इसके करंट अफेयर्स पढ़ लिए? नहीं पढ़े तो फिर बाकी इन्वायरमेंट अगर हम पढ़ रहे हैं तो उतने अच्छे से हम नहीं बता पाएंगे, है ना। स्पेशीज़ पर हमने स्पेशल फोकस किया क्या? National park, wild life sanctuary, biosphere reserve, इन सब पर फोकस किया क्या? तो इकोलॉजी, इकोसिस्टम या फंक्शन इनके, तो यहाँ से कुछ मेजर टॉपिक्स बन रहे हैं। अब देखो जो भी दो तीन टॉपिक्स अभी तक हमने देखे ना, वहाँ से मेजर क्वेश्चंस बन रहे हैं। अगर आप एक अंदाज़ा लगाने की कोशिश करोगे तो पंद्रह से सत्रह क्वेश्चन यहाँ, बारह से पंद्रह क्वेश्चन यहाँ और पंद्रह से सत्रह क्वेश्चन यहाँ, मतलब अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी फाइव से फोर्टी सेवन क्वेश्चंस जो हैं वो तो यही तीन सब्जेक्ट ही कवर कर ले रहे हैं हमारे। तो क्या हमने इन तीन सब्जेक्ट्स को थोड़ी भी प्रायोरिटी दी क्या? इसके साथ ही साथ क्या हमने प्रायोरिटी देने का मतलब क्या हमने इनको एक्स्ट्रा टाइम दिया क्या? साइंस एंड टेक देख लो, लगातार बारह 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 क्वेश्चन आ रहे हैं, है ना। तो ये भी अब देखो इसके सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस कहाँ मिलेंगे? मिसलेनियस में। तो क्या हमने ये डिकोड करने की कोशिश की कि साइंस एंड टेक के ज़्यादातर क्वेश्चंस जो होते हैं वो करंट ओरिएंटेड होते हैं, तभी तो मिसलेनियस में आ रहे हैं ये सारे। फिर बाकी सब्जेक्ट्स आप देख लो, एंशिएंट मिडिवल, इन सब में सारे क्वेश्चंस जितने भी मिला के आप देखोगे तो सात आठ सात आठ क्वेश्चंस ही आ रहे हैं। तो क्या इतना बड़ा सब्जेक्ट को बहुत ज़्यादा टाइम देना, उतना हमें बेनिफिट देगा। सिमिलरली यहाँ पर आप देखना आर्ट एंड कल्चर का, आर्ट एंड कल्चर में कितने क्वेश्चंस बन रहे हैं। एक टाइम 2014 था जब बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आए थे, अदरवाइज आप देख रहे हो ट्रेंड क्या चल रहा है, कम ही कम चल रहे हैं, मतलब 3 से 4 क्वेश्चंस। तो कितने डेप्थ में हम लोग पढ़ रहे हैं। यहाँ पर भी क्या हम लोग जैनिज्म बुद्धिज्म को एक्स्ट्रा एम्फेसिस दे रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन तो यहीं से बन रहे हैं। इसके अलावा इंडियन आर्किटेक्चर या टेम्पल आर्किटेक्चर को हम लोग दे रहे हैं एक्स्ट्रा टाइम, ज़्यादातर क्वेश्चन यही 3 चैप्टर से बन रहे हैं। लास्टली आप देखो यहाँ पर मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में भी देख लो। मॉडर्न हिस्ट्री में अप्रॉक्सीमेटली 3 4 5 6 7 7 से 8 क्वेश्चंस बन रहे हैं। तो इसमें क्या आपने नेशनल मूवमेंट के बारे में पढ़ा? इस वाले पीरियड से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। आप मतलब इस तरीके से दिमाग लगाओगे ना तो आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलेंगी। जैसे ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी में 7 से 8 क्वेश्चन ही आ रहे हैं, बड़ा सब्जेक्ट है, बहुत बड़ा टॉपिक है। मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस जो है वो इंडियन ज्योग्राफी और मैप बेस्ड आ रहे हैं। तो क्या इन दो चैप्टर्स को हमने प्रायोरिटी दे दी? ओवरऑल कहने का सार क्या है कि हमने अपना सफिशिएंट दिमाग हर चैप्टर में लगाया है क्या, हर सब्जेक्ट में लगाया है क्या? अगर लगाया है ना तो एक दमदार प्लान बनाना चाहिए। अगर आपने अभी भी प्लान नहीं बनाया ना तो मैं आपको एक प्लान दिखाता हूँ। टोटल डेज अपने पास बचे हैं अप्रॉक्सीमेटली मान लीजिए 100 दिन। 100 दिन में ना आप कुछ इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं कि भाई देखो अपना जो पहला स्ट्रीम ऑफ रिवीजन होना चाहिए वो 50 से 60 दिन में अपना डन हो जाना चाहिए, क्योंकि मल्टीपल रिवीजन ही आप समझ लो अल्टीमेट गोल है आपके प्रीलिम्स क्लियर करने का। तो 50-60 दिन में अगर हमने एक बार रिवाइज करके पूरा सब्जेक्ट वाइंड अप कर दिया तो जो बाकी के अपने 30-40 दिन बचते हैं, 40 से 50 दिन बचते हैं, उसमें मल्टीपल रिवीजन कर लेंगे हम लोग। वो देख लेंगे कौन से चैप्टर्स को कितनी बार रिवाइज करना है और इंपॉर्टेंस के बेसिस पर जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बन रहे हैं उनके चैप्टर को ज़्यादा बार रिवाइज करके जाएंगे। सिंपल है ना ये तो। और साथ ही साथ क्या हम लोग कितने टेस्ट लगा रहे हैं, यहाँ पे ना मैं ना आपको एक, एक प्लान दिखाता हूँ जिसको कि आप देखना जरा ध्यान से देखना। अगर हम लोग एक ऐसा प्लान बनाएं जिसमें कि कुछ टाइम हम लोग पर्टिकुलरली डिवाइड करके चलें, आपको ये शेड्यूल जो है वो वैसे तो यहीं मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर देना। इसका सार मैं आपको समझाता हूँ। देखो कुछ इस तरीके से है कि जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स थे, इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स को हम कैसे निकाल सकते हैं, इकोनॉमी निकाल सकते हैं, पॉलिटी निकाल सकते हैं, इसके अलावा ज्योग्राफी निकाल सकते हैं, जो बड़े बड़े सब्जेक्ट्स हैं। और इसके साथ साथ आप इकोनॉमी, इन्वायरमेंट बोल सकते हो आप, इकोनॉमी, इन्वायरमेंट, पॉलिटी, ज्योग्राफी, ऐसे जो मेजर मेजर सब्जेक्ट्स हैं इन सभी सब्जेक्ट्स को आप अच्छा खासा टाइम दो। इवन आप मॉडर्न हिस्ट्री भी इंक्लूड कर सकते हो इसमें। इन सबको आप आराम से सात-सात दिन दे दो, ठीक है। एक एक हफ्ते में आपका पूरा ये सब्जेक्ट वाइंड अप हो जाना चाहिए। एक तो ध्यान दें, मतलब अगर आप अपने आप को टारगेट नहीं दे रहे हो ना तो you will end up in doing anything. आपका ना कभी कोई प्लान वन सक्सेसफुल नहीं होगा। आपको लगता है कि हाँ पॉलिटी पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं, पता चला 3-4 दिन आप केवल फंडामेंटल राइट्स पढ़ रहे हो, जबकि एक दिन दो दिन में उसको वाइंड अप कर देना चाहिए था, या फिर जो भी आप टाइम डिसाइड कर रहे हो। तो उस हिसाब से अगर हम नहीं चल रहे हैं ना तो फिर मतलब कहीं ना कहीं मिसडायरेक्टेड रहते हैं हम लोग, कहीं पर भी एक पर्टिकुलर गोल नहीं अचीव कर पाते। सिमिलरली इसके साथ कुछ जो थोड़े से मॉडरेट टाइप ऑफ सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि आप बोल सकते हो एंशिएंट हिस्ट्री, मिडिवल हिस्ट्री या फिर आर्ट एंड कल्चर, इन सब सब्जेक्ट को आप अगर कुल मिला जुला के अगर नाइन दिन या फिर नौ दिन भी देते हो ना तो भी मोर देन सफिशियंट है। और इसी के साथ साथ कुछ सब्जेक्ट्स हमारे और भी हैं जो कि यूपीएससी हमेशा से पूछा करती है, जैसे कि कुछ गवर्नमेंट स्कीम्स पर क्वेश्चंस आते हैं। गवर्नमेंट स्कीम्स में वही अपना सोसाइटी वगैरह वाला पार्ट सारा कवर हो जाता है। और साथ ही साथ एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या इंटरनेशनल रिलेशंस के नाम पर आप बोल सकते हो, तो ठीक है, इनको भी तीन तीन दिन दे देंगे अपन लोग। इस तरीके से अगर टोटल आप काउंट करोगे ना तो टोटल कितने दिन हो रहे हैं पता है आपको? अप्रॉक्सीमेटली 54 डेज। और यही कहीं हम लोग टारगेट भी कर रहे थे इस वाले सेक्शन में। तो आपको इसी बेसिस पर देना है। और इसीलिए मैं आपको जब ये वाला शेड्यूल दिखा रहा था तो इस शेड्यूल को दिखाने का मतलब भी यही था कि आप लोग चाहो तो इस शेड्यूल को दिन पर दिन, ये सारे सब्जेक्ट्स आपके ना डिफाइंड हैं यहाँ पर कि क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, और इसीलिए English और हिंदी दोनों में दे दिया है मैंने कि आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है कितना पोर्शन कब पढ़ना है, कितना पढ़ना है, तो आप इसको शिद्दत से मन लगा के फॉलो करो, हंड्रेड परसेंट ये आपको सक्सेस की ओर लेके जाएगा या फिर आपका बेस्ट परफॉर्मेंस तो ज़रूर से देगा। अब इसको फॉलो करने के लिए हमारा हर दिन कैसा होना चाहिए, ईच डे कैसा दिखे कि मज़ा ही आ जाए। बात करते हैं how to plan each day. देखो पूरे हर दिन के लिए ना, जो मान लो आज आपने प्लानर उठाया, प्लानर में मान लो हम फिर से एक बार इसको ओपन करते हैं, इसका पहला दिन देखते हैं क्या है। पहला दिन इकोनॉमी का ज़माना चल रहा है, इकोनॉमी का देखते हैं, basics of Indian economy, economy growth, post independence में कैसी रही थी, कैलकुलेशन, कुछ इकोनॉमी इन्वायरमेंट का कुछ चीज़ें निकाली। अब हमें ये पता चल गया कि भाई इकोनॉमी के कुछ ये टॉपिक्स पढ़ने हैं हमें, तो हम ऐसा तो मैं मान के चल सकता हूँ ना भाई कि अब जब बिल्कुल सिर पे सवार है अपना प्रीलिम्स का एग्जाम, तो आप आराम से आठ से नौ घंटे तो दोगे ना अपने आप को। मैं नाइन आवर्स लेके चल रहा हूँ वैसे, तो नाइन आवर्स में सबसे पहले दो घंटे की जो पढ़ाई है ना, वो आप फटाफट से हमारा उड़ान स्टैटिक उठा लो। उड़ान स्टैटिक से क्या होगा मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मान लो कि ये है अपना उड़ान स्टैटिक। अब यहाँ पर उड़ान इकोनॉमी की ही बात कर रहा हूँ मैं। अब आप देखना, महज 127 पेज में पूरी की पूरी इकोनॉमी आपकी वाइंड अप हो जाएगी और सारे चैप्टर्स इंक्लूडेड हैं, सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इसमें दिए हुए हैं। तो एटलीस्ट आप कुछ भी चीज़ ना छोड़ोगे नहीं, आपको बिल्कुल हर चीज़, जैसे देखो वेबलेन इफेक्ट, स्पेकुलेटिव इफेक्ट, ये सारे कुछ ऐसे रीसेंट टर्म्स हैं जो कि यूपीएससी हमेशा पूछना चाहती है, हमेशा कुछ ग्राफ्स के बेसिस पर यूपीएससी कुछ ना कुछ आपको टिल्ट कराना चाहती है। तो उन सभी चीज़ों को आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ पाओगे। जैसे अभी हम लोग बात कर रहे थे बैंकिंग सेक्टर के बारे में, है ना, तो banking sector, money and banking, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं इससे। तो इसको फटाफट से एक बार में आप पढ़ सकते हो ना, कितने पेज का होगा, मुश्किल से बारह पंद्रह पेज का होगा ये, या बीस पेज का होगा, इतना ही है। तो इसको आप दो घंटे में वाइंड अप नहीं कर पाओगे, तो दो घंटे ना आप उस सब्जेक्ट की उड़ान को दे दो फटाफट से। उसके बाद डेफिनेटली आपने पूरे साल भर में ना कुछ ना कुछ स्टैटिक सब्जेक्ट उठाया होगा और उस स्टैटिक किताब को आप पढ़ना स्टार्ट करो, क्योंकि देखो उसके पूरे साल भर का रिश्ता नाता है, उसको धोखा मत दो, बेवफाई नहीं करनी चाहिए उन सब्जेक्ट्स के साथ में। तो तीन घंटे जो है ना उस स्टैटिक सब्जेक्ट को आप आराम से दो। ये पाँच घंटे जो आपके रहेंगे ना, ये पाँच घंटे में आपका वो टॉपिक कवर करने की हिम्मत रखते हैं। इसके साथ साथ अब मैं बोल रहा हूँ कि अगर ये सारी की सारी चीज़ें धरी की धरी रह जाएंगी अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया उसका, तो आप अपने पूरे दिन भर का दो घंटा जो है ना वो टेस्ट और एनालिसिस में लगा के रखो। ये अगर नहीं किया ना तो फिर बकवास है, फिर फिर कितना भी पढ़ लो कुछ नहीं होने वाला है। Prelims is all about practice, practice, practice. अब इन सब प्रैक्टिस को कैसे करेंगे, इसके लिए कोई भी टेस्ट सीरीज ले सकते हो, जैसे कि आप RPP 2.0 ये 18 तारीख से 19 फेब से स्टार्ट हो रहा है, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो। इसके प्रोग्राम के बारे में भी अभी हम बात करते हैं। फिलहाल हम वापस आते हैं टेस्ट और एनालिसिस। इसमें टेस्ट भी है और एनालिसिस भी है, है ना। एनालिसिस के लिए आप आराम से जीएस डिस्कशन का पूरा जीएस पेपर का डिस्कशन हो जाता है। जैसे ही आप टेस्ट देते हो ना, डेली टेस्ट है इसमें, डेली टेस्ट के बाद आप प्रॉपर डिस्कस कर सकते हो। फिर ये जो टेस्ट एनालिसिस है आपका, ये टेस्ट और एनालिसिस करने के बाद आपको ना बहुत सारे आउटपुट मिलेंगे, कहाँ पर गलत थे, क्या गलत करना, मतलब आप नहीं चाहते थे लेकिन फिर भी गलत हो गया। इन सब चीज़ों को अगले टेस्ट में वापस अगले दिन रेक्टिफाई करो। फिर देखो यहाँ पर आप अपने इस पूरे टाइम जोन से कितने हो गए, तीन दो पाँच दो सात घंटे अपने बीत गए। सात घंटे में देखो आप थोड़ा सा, ये जो दो घंटे का टाइम मैं बोल रहा हूँ ना, वैसे तो अगर आप RPP 2.0 लेते हो तो इसमें सी सेट ऑलरेडी कवर्ड है, इसी में डेली बेसिस पर चालीस जी एस के क्वेश्चंस और बीस सी सेट के क्वेश्चंस ये आप डेली लगाते हो, डेली डेली डेली। अब सोचो अगर ये लगातार आप चौवन दिन साठ दिन अगर ऐसा कर लेते हो तो कितने क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे। ढाई हज़ार से भी ज़्यादा क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर रहे हो जीएस के, और सिमिलरली आप कम से कम हज़ार से भी ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे हो आपके सी सेट की। मोर देन सफिशिएंट है आपके लिए एग्जाम को क्लियर करने के लिए। यही माइंड सेटअप चाहिए आपका, जो कि अभी तक नहीं समझ में आ रहा था आपको। अब ये जो टेस्ट और एनालिसिस हो गया ना, यहाँ पर भी आपका लड़ाई खत्म नहीं होता है। यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म आप ले सकते हो। इसमें अब आपको अगर थोड़ा बहुत पढ़ना है अपने सी सेट के बारे में तो तीस मिनट चालीस मिनट आप अपने सी सेट की पढ़ाई पर भी दो, बाकी का इस दो घंटे में टेस्ट के अंदर कवर हो जाएगा। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता हूँ कि पंद्रह मिनट केवल टाइम निकालना है। पंद्रह मिनट क्यों टाइम निकालना है भाई, क्या कर लेंगे इसमें? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। ये जो मैं अभी आपको ये डिफरेंट डिफरेंट ये सब ग्राफ ऑफ दिखा रहा था ना, ये हमारे एक किताब की है, वो किताब मैं अभी इसी के डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, तो आप आराम से उस किताब को पढ़ो, उसमें सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं और जिस टॉपिक को आप उठा रहे हो ना, उस टॉपिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ज़रूर से लगाओ। एक क्वेश्चन भी अगर रोज़ सोचते हो ना आप लोग, दो क्वेश्चन भी सोचते हो, तो आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करके रखोगे। और पंद्रह मिनट में मुझे लगता है आप आराम से दस क्वेश्चन लगा सकते हो प्रीवियस ईयर के। सोचो कि ये ऑप्शन सही है तो क्यों है, वहीं से तो आपका पूरा ट्रिक निकलता है, वहीं से तो आप कैसे एलिमिनेट कर पाते हो वो समझ में आता है। अब आप बोलोगे सर एलिमिनेशन अब तो बचा ही नहीं है। अरे नहीं है यार, ऐसा नहीं है, अभी भी एलिमिनेशन है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट जैसा पहले था वैसा है, लेकिन अभी भी चूंकि थीम सेम है ना, क्वेश्चन के ऊपर देखना हमेशा एलिमिनेशन को इशारा नहीं करता है। आप ये भी पता लगा सकते हो कि ये स्टेटमेंट सही हो सकता है या गलत हो सकता है। यही है आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की समझ रखना। और जब सही या गलत का पता लगा सकते हो तो ऑप्शन कैसे भी हो, वन एंड टू ओनली का हो या फिर बोले कि above two statements are correct, जब आप एक बार श्योर हो सकते हो कि ये स्टेटमेंट और ये स्टेटमेंट थोड़ा गलत लग रहा है या सही लग रहा है, तो उस हिसाब से आपका माइंड सेटअप हो जाएगा ना। इसीलिए पंद्रह मिनट डेली बेसिस पर अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देना ही देना है। इसके बाद ना आप आराम से पंद्रह मिनट का टाइम और निकालो। पंद्रह मिनट के इस टाइम पर आप ना सिर्फ और सिर्फ सोचो, क्या किया, कैसे किया, कहाँ गलती आई, कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, और अगले दिन जो भी इसका निष्कर्ष निकलता है ना उसको अच्छे से वापस इंप्लीमेंट करो। इसके बाद आपका कितना टाइम हो गया, तीन चार पाँच छः सात आठ, एक घंटे भी आपके पास बचे। ये जो एक घंटे बचते हैं ना वो आपके करंट अफेयर के लिए। आपको यकीन मानना होगा इस बात के लिए कि जो पिछले सालों के पेपर्स रहे हैं उनका सबसे ज़्यादा जो करंट अफेयर का टिल्ट रहा है वो अप्रॉक्सीमेटली जनवरी से अप्रैल के बीच में रहा है। तो अब आप भी नहीं अफोर्ड कर सकते हो कि जनवरी से अप्रैल के कोई भी करंट अफेयर को आप लोग छोड़ो। तो इसीलिए इसमें ना आप ऐसा भी कर सकते हो कि आप पूरे दिन भर के जितने भी न्यूज़ आते हैं ना उसमें से आप अपनी प्रायोरिटी निकालो, टॉप के पाँच या छः करंट अफेयर को उठा लो, उनको बहुत अच्छे से कवर कर लो इस एक घंटे के अंदर में, क्योंकि इससे ज़्यादा तो कुछ पूछने वाला नहीं है। आप जो चीज़ इसको बता रहे हो कि इंपॉर्टेंट है तो इंपॉर्टेंट होगा ना वो, इतनी समझ तो आप लोगों ने डेवलप की होगी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख के। तो एक घंटे उसको डेडिकेटेड तरीके से दे दो आप लोग। ये जो नौ घंटे का टाइम है ना, अगर आप इसको डेली बेसिस पर कैलकुलेट करते रहो, कैलकुलेट करते रहो और करते रहो, जरूरी नहीं है हर बार हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी अचीव हो, किसी दिन एट्टी परसेंट होगी, किसी दिन सेवेंटी परसेंट होगी, किसी दिन नाइन्टी परसेंट भी हो सकती है। लेकिन प्रॉब्लम की बात नहीं है ना, हम अपना बेस्ट तो दे रहे हैं ना, इस बात का तो कॉन्फिडेंस आएगा ना हमेशा मन में कि हम अपना टाइम बेस्ट तरीके से यूटिलाइज कर रहे हैं। और ये सारे के सारे कंपोनेंट्स जितने भी अभी तक हमने डिस्कस किए हैं ना, वो सब के सब इस टेस्ट सीरीज के थ्रू आप हमेशा से कंप्लीट कर सकते हो। सबसे पहला आपका ये पूरा शेड्यूल है। इन शेड्यूल पर आपको 40 क्वेश्चन जीएस के मिलेंगे, 20 क्वेश्चन आपके सी सेट के मिलेंगे। डेली बेसिस पर सॉल्व कर रहे होगे इन सब चीज़ों को। फिर आपके बीच बीच में संडे संडे को करंट अफेयर्स के टेस्ट हो जाएंगे। करंट अफेयर्स में आपको बहुत अच्छे तरीके से उसका भी रिवीजन चलता रहेगा। फिर बीच बीच में वर्ल्ड मैप का, आईआर का, इन सब का ना अलग से टेस्ट होगा, जिससे कि आप लोग को थोड़ा सा और समझ में आएगा कि अच्छा इस तरीके से इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। बजट इकोनॉमिक सर्वे का अलग से टेस्ट होगा। एक बार ना ये पूरा कब खत्म हो रहा है पता है आपको? ये खत्म हो रहा है आपका लगभग लगभग बीस अप्रैल को। बीस अप्रैल को आप सारे सब्जेक्ट्स वाइंड अप कर चुके होगे एक बार में। उसके बाद सिर्फ और सिर्फ रिवीजन और फुल लेंथ, रिवीजन और फुल लेंथ, रिवीजन और फुल लेंथ, ऐसे पांच फुल लेंथ हैं आपके इसके जीएस पेपर के भी और सी सेट के भी। तो इस तरीके से ना आप एक बिल्कुल इंडिपेंडेंट तरीके से काम कर सकते हो और बिल्कुल कंप्लीट पैकेज इसका देख सकते हो। इसके लिए ना बहुत सिंपल मैं आपको बताता हूँ, इसका डेली जो प्रैक्टिस है ना वो भी थोड़ा यूनिक सा है। आप समझना कि डेली बेसिस पर सात बजे सवेरे सवेरे आपका ये पेपर स्टार्ट हो जाता है, मतलब कि चालीस क्वेश्चन आप लोग को लगाने होते हैं। ये सात बजे से लेके सात बज के पचास मिनट तक चलता है, मतलब पचास मिनट में आपको ये चालीस क्वेश्चन लगाने हैं। इसके बाद जो आपका अगला थर्टी मिनट है वो थर्टी मिनट डिवोट होता है आपके बीस सी सेट के क्वेश्चंस के लिए।
ये 60 क्वेश्चंस जो हैं ये आप कितने देर में लगा रहे हो? 50 और 30, 80 मिनट में, 80 मिनट में 60 क्वेश्चन डेली के डेली। और इसके बाद आठ बज के बीस मिनट से सुबह सुबह ये स्टार्ट हो जाता है आपका डिस्कशन। तो जो भी एमिनेंट फैकल्टीज़ हैं वो आपको आएंगे इन सभी 40 क्वेश्चंस, सी सैट का डिस्कशन नहीं होता है, जीएस के जो 40 क्वेश्चन है ना, इनका अगले एक घंटे में बढ़िया से डिस्कशन करते हैं कि आपको कोई भी कॉन्सेप्ट छूट गया हो, नहीं याद आ रहा हो या नहीं समझ में आया हो, इन क्वेश्चन डिस्कशन के थ्रू वो हो जाता है। और इसमें सबसे बड़ी बात जो अभी मैं आपको ये दिखा रहा था ना कि भाई ये है अपना उड़ान, यहाँ से ये है अपना उड़ान, उड़ान से आपको सारी चीज़ें देखनी है, तो इसकी पूरी प्रॉपर इसी कलर्ड फॉर्म में ही हार्ड कॉपी आपको घर तक पहुंचा दी जाएगी इस प्रोग्राम के थ्रू। तो सेट ऑफ 9 उड़ान बुक्स हैं ये टोटल के टोटल। मैं आपको ये दिखा देता हूँ कौन कौन से हैं। आप अभी अगर इसका PDF भी चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली आप जाइए यहाँ पर P W only S dot com पर, ये देखिए थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिए, यहाँ पर ये लिखा हुआ है उड़ान, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको हिंदी और इंग्लिश में ये सभी 9 के 9 उड़ान यहाँ पर पड़े हैं। वैसे तो आप इनको ले सकते हैं, लेकिन हिंदी में भी ये अवेलेबल है। देखो हिंदी में ये रहे 9 किताबें। अगर आपको इनकी हार्ड कॉपी चाहिए तो हार्ड कॉपी के लिए पी डब्ल्यू स्टोर पर जा सकते हो, या फिर आप सिंपली ना ये प्रोग्राम ज्वाइन करो, इन सब का तामझाम हटा दो, प्रोग्राम ज्वाइन करो। 19 फेब से स्टार्ट है, लगते हैं साथ में, बढ़िया से प्रिपेयर करते हैं। और साथ ही साथ अगर आप इसको क्वालिफाई करते हो तो हम आपको एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी देते हैं आपके सृजन प्रीलिम्स में जाने के, सृजन मेंस में जाने के लिए। सृजन मेंस क्या है? ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी पूरी की पूरी डेली बेसिस पर, जैसे ये प्रीलिम्स का टेस्ट ले रहे हो ना, अगर इस प्रोग्राम के बाद आपका टेस्ट पेपर या प्रीलिम्स क्लियर हो जाता है तो फिर आपको एक स्पेसिफिक मेंटर एलोकेट कर दिया जाएगा। डेली बेसिस पर आपकी आंसर राइटिंग चलेगी, जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो फिर अच्छे से डिस्कस करेगा। तो और यहाँ पर जैसा आप देख रहे हो ना कि ये जो पूरा RPP 2.0 prelims test series है, ये आपके 4 सेंटर्स पर अवेलेबल है, एक करोल बाग, मुखर्जी नगर, पटना और लखनऊ। ये ध्यान रखना कि जो करोल बाग वाला सेंटर है यहाँ पर इंग्लिश मीडियम रहेगा, जो मुखर्जी नगर वाला सेंटर है वहाँ पर हिंदी मीडियम रहेगा। तो इनके डिस्कशंस, टेस्ट सीरीज़, ये सारी चीज़ें इंग्लिश और हिंदी यहाँ पर चलेंगी। पटना और लखनऊ में आपके सारे टेस्ट जो भी होंगे वो इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में होंगे। पेपर्स कुछ इस हिसाब से आएगा कि आपका इंग्लिश हिंदी दोनों सब साथ में चलेगा, क्लब हो गए, है ना। ऐसा कुछ भी नहीं है कि पेपर जैसे यूपीएससी का रियल पेपर आता है ना कि एक साइड इंग्लिश होता है एक साइड हिंदी होता है, वैसे ही पेपर्स हैं यहाँ पर। तो पटना लखनऊ में भी उसी तरीके से मिल रहे होंगे। साथ ही साथ बस आपको ये ध्यान रखना है कि पटना और लखनऊ में जो डिस्कशंस होने वाले हैं ना, वो लाइव आपके सामने कोई टीचर नहीं कर रहा होगा, आपको वो दोनों एप्लीकेशन में मिलेगा। मतलब कि जो डिस्कशन है वो आपके एप्लीकेशन में लाइव रहेगा। एप्लीकेशन में लाइव तो मुखर्जी नगर करोल बाग में भी रहेगा, लेकिन यहाँ पर साक्षात टीचर सामने रहेंगे, वो आपको एक एक घंटे डेढ़ घंटे जो भी है वो टाइम लेके डिस्कस करेंगे दोनों जगहों पर। और पटना और लखनऊ के लिए सिर्फ ऐसा है कि वहाँ पर सेंटर्स पे कोई टीचर नहीं रहेंगे, लेकिन टेस्ट आप डेफिनेटली आके दे सकते हैं। तो इसीलिए आप अपना प्रीलिम्स देखो, मेंस अब हमारे ऊपर छोड़ दो, हम आपकी जमकर मेहनत करा के ना मेंस क्लियर करा देंगे, आप टेंशन मत लो। आपको पता है ना ये चीज़ की मेजर हर्डल जो होता है वो यहीं पर आता है भाई कि पाँच लाख लोग अगर एग्जाम दे रहे हैं तो इसमें से कितनी दस हज़ार लोग ही सिलेक्ट होते हैं। यहीं पर मेजॉरिटी रिजेक्शंस हैं। दस हज़ार के बाद तो सिलेक्शन मेंस में कितनों का हो जाएगा, तीन हज़ार लोग का हो जाएगा, चार हज़ार लोग का हो जाएगा, है ना। तो इधर का सिलेक्शन उतना टफ नहीं है, मतलब कंपटीशन इतना टफ नहीं है। हाँ, ज़्यादा माइंडेड लोगों के बीच में कंपटीशन है, ये बात मैं मानता हूँ, लेकिन एक मेजर हर्डल पार करने का ये जो प्रीलिम्स का मेहनत है ना, ये आपको जम के करना है और सौ दिन जितनी जी जान बची है ना लगा दो इस बार। Make this attempt your last attempt, यही कहना चाहूँगा लास्ट में। और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। आरपीपी अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, nine nine two zero six one three six one three पर कॉल कर लीजिए, या फिर पी डब्ल्यू डॉट लाइव पर चले जाइए। पी डब्ल्यू डॉट लाइव पर आपको ये कोर्सेस दिख जाएंगे, वहाँ से आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के डिस्कशन में बस इतना ही था। Thank you very much for listening it very patiently friends. Have a nice day.